चलने वाला यह लेजर वो प्रोजेक्टर प्रोजेक्टर की कीमत बाई किसी ने मुझे वादा था पचास से साथ लाग आई आप चलें उधर के साइड उधां वहाँ पे दिखा दे हैं क्या तैयार है पूरा रेलिंग जो है लोहे के रेलिंग से इसको इसको इधर ना पाए देखें यह स्क्रीन किती बड़ी लगी यहां पर पूरा देखें घम सार उपर उठाना पड़ जा रहा है उदर पुल देखें पुराना पूल वहां पर सामने तेंट लगा गया है यह पूरे पूल पर आतिस बाजी होगी यह देखें इधर तो आप कुछ लगना हम फिर से अपने इस नए वीडियो में तो अभी आपने देखा होगा धंपत की वीडियो और यह है दोस्तों हम आपको दिखाएंगे राम की पैड़ी का जो की दिपोस्तों को लेकर काफी सा जाधा तैयारियां तेज हो चुकी है और आपको दिखाएंगे अपडेट है यहां से रामपत मार्ग और यह बगल में यह है राम की पैड़ी मुख द्वार उधर से है जहां पर खंबे दिख रहे हैं एक मार्ग यहां से तो हम इधरी से चलेंगे आपको दिखाएंगे क्या तैयारियां कैसे हो रही है और आपने देखा होगा धंपत की वीडियो त जिल्क भग इतने हैं सब दिये रहेंगे से यह वाइट लाइन आपको दिख रहेंगे यह सारी चीज़ें अब जो है पूरा यह पानी भर दिया गया इसमें जहांसे आपको दिखाते हैं यह देखिए यह अप सोचे इधर से यह पानी वैसे उदर के साइड़ निकल जाता ह हमने ध्रमपत की वीडियो में आपको दिखाया था आपने अगर देखा होगा तो दोस्तों एक बाद आपको बताना चाहते हैं कल की डेट में कल की वीडियो में भक्ति पत मार के एक बंदे ने कमेंट किया था कि आप लोगों ने भगवान के नाम पे धंदा बना लिया है और किसी काम के हो नहीं और जैसा मन वैसा जो भी दिखाऊ यह दिखा वह दिखाऊ कुछ इस टाइप का उन्होंने कमेंट किया था मैं स्क्रीन शॉट लगया दे रहा हूं आपके स्क्रीन पर तो आप इनको जाके इनको थोड़ा सा सबक सिखाइए गाली कलोज मत दीजिए बताइए क्या चीज कैसे हमने आपको अभी तक जितनी वी वीडियो दिखे सम्में हसते हुए वीडियो दिखाईए बिल्कुल मनलब दुखी हो कि नहीं दिखाई है तो मनलब ऐसा लोग कमें इसमें छोड़ दिया गया है इधर की सारी चीज हमने आपको पहले ही एक्स्प्लेइन कर चुका है क्या चीज कैसे होगा हम चलते हैं मेन उस जगहां पर वहां पर सारी तयारिया हो रही है काफी यूद्ध अस्तर पे दीपोस्तों को लेकर तो चलिए चलते हैं वहां से पॉइंट पर दीख रहा है यह थोड़ा सा बहुत ही पूराना यह कोई चीज है जो कि यह अभी ऐसे ही है हो सकता है बाद में इसका निर्मार कार किया जाए अभी इधर देखिए सब इसक्रीन भी आपको दिख रहे है अभी हम चलेंगे पास से आपको दिखाएंगे तो चली चले आगे अभी देखें देखिए दीश्तो हम वहां से आ चुके हैं इस्ट और यह है पहला मार्क जो कि उठ्स साइड साइड आने के लिए और यहां से देखिए इस पूरे परिस जो कि यहां से प्रोजेक्ट करेंगा उस पच्च्च परदे पर प्रकorgt आयो अग्याय phải कुछ है यह ऊदेका धिया गया है कि आनल परना प्रोग्णायच्ट कूयिए हम को दिखाना यह जोड़ा सा हम जुम करते हैं पिर उन्हों को लगए है 210 फिट मलब ऐसे लंबाई में है और उचाई पे जो है 60 फिट मले परदे पर पूरी की पूरी जो मलब है रमार कालीन चीजे दिखाए जाएंगे इस पर और इधर यह देखिए प्रोजेक्टर जो आपको पूरे के पूरे ग्यारा प्रोजेक्टर इधर लगाए गय जो कि काफी ज्यादा अच्छा लगता है और पानी भी छोड़ा गया हाँ पर आम की पैड़ी पे जो वहां पर लोग अश्चनान करें अभी हम चल रहे हैं आगे आपको दिखा रहा है सारी चीजे तो तो दूर से दिखाने में यह रहता है कि आप थोड़ा सा देख देख लोगों क्या चीज कैसे है यह दिखें बिल्खुल मंच जो है उससाइड की और लगे वहां से जो है बीपी आईपी लोग यह पूरा नजारा इधर का यह लेंगे तो चली चलते हैं उदर आपको रिखाते हैं सारी चीजे क्या चीज कैसे अपडेट हो रही है देखें वहा जलेंगे इस पीकर्स देखे उस साइट के और गुमातिया गया है जो कि इधर के साइट पूरा दूर दूर तक मैंने चेर्स देखे इधर पूरी चेर्स लगी गई है इनी सारी चीजों को देखते हैं यहां पर इस टेयर ऐसे बनाई जाए कि 10 से 15,000 लोगों के लिए कम से कम लोगी उदर के साइट जगहां है तो इस समय जो है ब्लॉगर बहुत जादा मलब यहां पर आग चुके हैं काफी जादा मात्रा में जैस याराम बईया बस बस रुख जाए आ रहे हैं अब यार अब इधर सब देखे कैसे पूरा एकदम सब कुछ पूरा तयारी रही हो रह सब्सक्राइब जाए जाए इस ट्रक्चर का कहना है मतलब जैसे हनुमान जी पहाड लिए हुए और उसी के स्ट्रक्चर पर मलब दिया लगाया जाए और ड्रोन सब उड़ाया जाता है तो वह उपर से काफी अच्छा दिखता है यह दिक्दम फ्रंट पे आपको स्क्रीन पूरी ही पूरी मलब पर्दे वाली स्क्रीन है यह उपर नीचे मलब सब हो जाती है कुछ इस तरीके से पूरा वो सब उदर सीटिंग एरिया वो सब दिया हुआ है और तैयारिया जो है इस टेश को लेकर काफी जादा तेज हो गई है अब दिखाते हैं इस बीच में चलते हैं बीच वाले पॉइंट पर यह देखें यहां पर मेंड एट्रेक्शन जो की पांच सालों तक चलने वाला यह लेजर वो प्रॉजेक्टर प्रॉजेक्टर की कीमत बाई किसी ने मुझे बढ़ा था पचास से साथ लाग ऐसा बताया था बट कितना है इसके वारे इसके व सारा मतलब रहेगा और देखिए बड़े-बड़े प्रॉजेक्टर यह पूरी साफ सफाई देखिए आए चले थोड़ा सा उधर के साइट अब आई करने अली कितनी खदरनाक यह मसीन जा रही है अब देखेगा पूरी नगर नियम के और से यह सारे चीज़ किये जा रहा है यह देखें में स्टेज आपको यहां से दिखा है मौके पर देखें गाली भी आ चुकी है यह सामने है में स्टेज वहां से जो है आनन्द लेंगे बिबी आई पी लोग इस बीपोस्तों का यहा स्टेज के पास यह सामने देखें आप क्या मस्त मलब भाई लगता होगा देखने में ये पूरा वी पोस्तों वहां पर देखे कुछ तैयारिया चलनी है चलिए उसको आपको दिखाते हैं इधर भी देखें ये सब स्टेज तयार हो रहा है पूरा एकदम स्राउंडिंग साउंड में ये गुलाई में स्पीकल लगे देखेंगे मानमी प्रदानमंत्री जी यहां पर यह बनाया जा रहा है कुछ तो यहीं पता है कि काम तो हो रहा है बट क्या होगा निकल कर यह किसी को निकोजा इधर देखेंगे ये तोड़ा सा और तीछे जाते हैं अब फ्रेम में आया बिल्कुल सेल्फी पॉइंट के ब पूरा आए आप चलें उधर के साइड वहां पर दिखाते हैं क्या त्यार है देखेंगे पूरा रेलिंग जो है लोहे के रेलिंग से से इसको घेर दिया है कोई धर ना पाए तो हो सकता है यहां पर बैट के जो भी वीवी आइप होगा उधर के साइड हमने आपको दिखा धर्मपत के वीडियो में वहां पर पूरा पूरा पूल है वहां पर आतिस बाजी होगी मुझा पटा के निकलते हैं बहुत अच्छा देखने में लगता है यह सारी चीज़ें कि इतना अच्छा यह तयार किया जा रहा है पूरा का पूरा आए चले उधर तो हम देखिए उधर से इधर के साइड आए में घाट के और उधर वह पूल देखे पूराना पूल वहां पर वह सामने वालब टेंट लगा गया है यह पूरे पूल पर जो है आतिस बाजी होगी जैसा कि हमने अभी आपको होता है और यहां पर एक स्टेज और आतिस बाजी का इन सारी चीजों का और चौक चौबन भी बहुत खतरना मुल्ब की गई है पर शाशन की ओर से चले चले आगे थोड़ा आप देखें यहां से आपको दिखा रहा हूं इस साइड की और देखें यह पूरा राम की पैड़ी इधर और यह पूरा में घाट इस साइड की और इस समरे तो वाई पानी काफी जादा ठंडा हो रहा है लोगों नहाने में बहुत जादा दिक्कत होती है दिक्कत क्या मलब ठंडे पानी के हो जाता है दिक्कत बाकी आस्ता को लेकर कोई दिक्कत नहीं है आन्मी नहाते ही है तो चलिए चलते हैं दस्तों इदर से साथ की बदान की ओर आप देखिया के हम इधर राम के पैड़ी के उधर से स्टार्टिंग दे लतम caregivers का 14 सी यह पूरा देखिये यह पूरा राम की पैड़ी करीब देड । लोग इधर से लगा जा रहा धा कई लोगों की आने भी जा चुके हैं तो इदर जाली लगा दिया गया है अब देखिए नखहाशी जो पत्थरों पर की जारी मलब यहां पर लगा जा रहा है तो यहां पूरा दिया गया है नागेस्व नात मंदिर शर्यू मंदिर गंगा महल चंद्र हरी मंदिर इस सारी चीजों का आपको दिखाते हैं इधर तो आप कुछ लगना स्टार्ट हो गया है यह देगे कितना प्यारा लग रहा है यह सब बहुत ही खुक्सूरत तो यह सब देखे, रखा गया है खाली खाली थोड़ा सा इसमें जगहा है वहाँ पर पेड़ किया जाएЕगा इस जहां पर गड़ेश जी लगेंगे अगर्सा रप्लब छोड़ा गया है जगहां तो यह यह है नई योध्या गोकी माननी योगी जी और माननी बदान मंत्री जी के नेत्रित में यहां से दिखाते हैं आपको यह इस नजारा देखिए कितना जादा इंजॉइमेंट बहुत ही बैतरी इदर आपको दिखाते हैं पंप के दौरा देखिए पानी कैसे आ रहा है वहां पर जूम करते हैं जूम करते हैं आपको दिखाते हैं देखिए जूम करते हैं आपको दिखे करते हैं देखिए कैसे पानी मतलब आ रहा है उदर से एक, दो, तीन, चार, चार वालब पाइक में से निकल ला है, मोटे-मोटे काफी है, और ये वाला जो रस्ता है दूसरा रस्ता है, उस पार से इस पार जाने के लिए, और इस पार से इस पार जाने के लिए, अब यहां से ये पूरा देखे, इतना खुपसूरत दृष्च रा आपको दिखाते हैं पूरी लाइट को कैसे जाली में पैक किया जा रहा है सिर्फ और सिफ बंदरों को बचाने के लिए और अभी मौके पर प्रोफेशनल फोटोग्राफर वीडियोग्राफर भी लोग आ चुके हैं यहां पर देखें इस पार से चले चले आगे और थर्णस आपको दिखाते हैं यहां से आपको दिखाते हैं यह पूरा दिखें लांप की पड़ी अ है ऑदि यह यह पोरा देखें लेजर जो है यहां से स्टार्टिंग है और काफी आगे तक मतलब इसको लग νगा गया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, दस लगाई गई है और देखें उस पार सी इस पार आने के लिए और भी बनाया जा रहा है यह लोहे से फ्रेम के तरूग देखें कैसे लोहे इंज्वाइ कर रहे है ना आने के लिए इसकी एक खास्यत यह है कि इसमे कोई कभी डूबे का नहीं नहाते वक्त पूरा घुटने तक पानी रहता है देखें यह स्क्रीन कित्ती बड़ी लगी यहाँ पर यह पूरा देखें इक तो हम सर उपर उठारा पड़ जा रहा है आप देखें प्रोजेक्टर उदर सब लाइन से लगे हैं जो की सीधा इस पे पूरी की पूरी जो फिल्म होगी वो चलेगी जो जहां मलब काम बाकि उसको पूट्टी के दौरा सही किया जा रहा है तो सिकर्टी को लेकर देखे पूरी के पूरी तयारिया की जा रही है अबी से ही सब मलब अपना सब लोग मेंटेन करना चाह रहे हैं जिसको जो काम मिला हुआ है अब देखें मैंने आपको एक वीडियो में देखा था यही है दो मोटा वाला लोहा जो कि यहां पर पड़ा हुआ था पिसली वीडियो में हमने आपको दिखाया था काफी है भी है लोहा है ताकि यह रुका रह सके जो फ्रेम लगाया गया है जो पर्दा है काफी मलब हैवी क्वालिटी का है अब आगे हम दुस्तों नागेश्वनात मंदीर के पास अभी आपको दिखाते हैं कि अभी देगाई यहां पर भी नागेश्वनात मंदीर के ठीक सामने यहां पर पत्त्रों दारा कुछ बनाया जाएगा इस पॉइंट पर उधर भी इधर भी यह है नागेश्वनात्मंदिर थोड़ी ही दूरी पर नागेश्वनात्मंदिर यार इतने भी यहां मैं देख रहा हूं आ रहे हैं लोग क्या आप बोले छोड़िये कि इतने पुराने पुराने टाइम के सब मंदिर सब लाइट सोगेरा लक एकदम रात के टाइम में आज आता हूं आपको दोड़ा सब दिखाऊंगा मेरा पुरा प्रयास रहे हैं दिखाने का यह सारी सिज़े आप देखे कि इतनी वेरीगेटी है इधर है उधर है मला इस पार से उस पार जाने आने के लिए दूस्टो यह थी दीपोस्टो को लेकर क्या त्यारियां हो रही है तो 11 नॉम्बर को दिपोस्टो यहाँ पि बहुत भव्विं बनाया जाएगा तो सारी चीज़े आपको हमने दिखाया फिर मिलते आपको किसी और अपडेट के साथ तब तक के लिए जैसी राम घ्यान रखेगा अपना